हेलो फ्रेंट मैं बिर्जेस कुमार ओपिसियल यूटूब चेनल जी ओ बीटी यानि गॉर्मेंट जॉब्स फोर यू में आज का वीडियो बहुत ही महत्पूर्ण होने वाला है क्योंकि आज एक अच्छी वेकंसी के बारे मैं बताने वाला हूँ यह जो वेकंसी हैं सरकारी नोकरी के लिए हैं तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि यह जो वेकंसी हैं दिली में आया है और दिल्ली में हर कोई नोकरी करना चाहता है तो यह vacancy दिल्ली के colleges में आया है यानि इनुवर्चिटी आप दिल्ली के जो colleges हैं इसी college में आवेदाना मंत्री थें और एक अच्छी vacancy हैं permanent सरकारि नोकरी हैं यानि permanent government jobs जिसको हम कहते हैं यहीं सरकारी नोकरी काते हैं इसी के लिए आवेदानामंत्रित हैं तो आज आप प्रिपेर हो जाए और तयार हो जाए कि जल्दी से आपको अप्लिकेशन फाउंट फिल करना है वो भी इनुशिटी आप दिली के जो कॉलेजिस हैं इसी में आवेदानामंत्रित हैं जिसका ना केवल आपके लिए बनाता हूं कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे और आप चाहते हैं किसी तरह का अपडेट और नी वीडियो आपको मिलें तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें क्योंकि इस चैनल पे यूटूब पर जितने भी वीडियो अपलोड क की जाती है सबसे पहले इस चैनल के तुरूब वीडियो अपलोड की जाती है एक दो वीडियो को मैं हटा दूँ जिससे कि मेरे पास टाइम नहीं रहता है तो जैसे यह जो वीडियो है मुझे मोर्निंग टाइम में बनाना चाहिए था लेकि मोर्निंग टाइम में एक्जाम लाइक जरू करना है उसके अलावा आपको सेयर भी करना है वीडियो को ज़्यादस ज़्यादा सेयर करें जिससे कि सभी लाइबरी प्रोफेशनल्स और अदर जो वेकेंसी है यह नौन टीचिंग के एक अच्छी वेकेंसी है qualification कोई ज़्यादा required नहीं है और experience क्या रहेगा इसके बारे में detail जंकरी अभी नीचे चलेंगे तो हम बात करेंगे मैं आपको बता दू कि यहाद जो वेकेंसी है पर्मानेंट है और हम बात करेंगे बिभिन्त पद के बारे में इसके बाद जो भी detail जंकरी है उसके बारे में हम discuss करेंगे तो देखे जो form फिल करना है ओंलाइन form फिल करना है application form दिल्ली के जो भी colleges में यनि इनुशिटी आफ दिल्ली के जो भी colleges हैं जो भी महबिद्याले हैं जिसके वेकेंसी आती हैं तो मात्र 15 डेज यनि 15 दीन आपके पास राता है application form फिल करने के लिए चाहें कोई भी वेकेंसी इंवर्सिटी आप दिल्ली के जितने भी college है यानि महाबिद्धाले हैं सभी college के लिए जो application form fill करने के लिए मात्र 15 दी जाती है इस लिए आपको delay बिल्कुल भी नहीं करना है जल्दी से application form fill करना शुरू कर देना है अब यहां पर जो है यहां पर serial number दिया है यहां पर post का नाम दिया है यहाँ पर नंबराब पद है यहां से लेकर यहां तक category wise पद दिया गया है यहाँ पर जो है एज लिमिट दिया गया है यहाँ पर सेवन सेबे सी कमसार से दी गई है इसमें library science की field में बात करें तो library के लिए एक पद है और लेबरिटी अटेंडेंट के एक अचिघिंची हैं, अमारे पास अभी चाहिए दिन ही कमेंट आया था तैं लेबरीटी आटेंडेंट से रिलेटेड लेबरी असिस्टेंट से रिलेटेड वीडियो बनाएं। जो देखें वीडियो जो जितने भी चैनल पर अप्लोट की गया हर वीडियो में लेबरेटरी आटेंडेंट और लेबरेटरी असिस्टेंट का पोस्ट रहता है बट जो यूटूब पे आप जो ठमनेल जो देखते हैं आप जो देखकर आकर सिट होते हैं उसमें इतना हम जो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं otherwise इनो सिटी आप एलाबाद में जो आवेदा नाम अंतरित किया गया है उसमें जो लाइबेरी साइंस की फिल में एक अच्छी वेकेंसी थी नॉन पेचिंग की एक अच्छी वेकेंसी थी वो वीडियो आप देख सकते हैं और ओनलाइन अप्लिकेशन फार्म फिल करने के लिए कल ही हमारे पास जैसे हमारे वीडियो अप्लोड हुआ अप्लोड होने के एक मिनट के अंदर ही हमारे पास कमेंट आ गया कि सर ओनलाइन अप्लिकेशन फार्म फिल कैसे करना है तो उसको एक मिनट के अंदर ही जो हमारे एप्लिकेचन फाम को फिल करने कि लिए है याज ही आप कमेंट करते हैं तो कल आपको online अप्लिकेचन फाम फिल करते हुए इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ और डाइरेक्टर फिजकल एजुकेशन में एक पद हैं L10 का पद हैं दोनों पद के लिए कोई भी एज लिमिट नहीं इन्हीं लाइबरियान और डाइरेक्टर फिजकल एजुकेशन दोनों पद के लिए कोई एज लिमिट नहीं है आप 50 साल का पद है जुनियर असिस्टेंट के लिए टोटल पांच पद है जनरल काटेग्री में दो हैं दो पद OVC में है एक पद ST में है और इस तरह से एज लिमिट है 27 साल और L2 का पद है देखे L2 का अंसार भी celery की बात करें तो आपको 20,000 से उपर ही होगा कम नहीं होगा तो इस बात को आपको attention नहीं लेना है बाटनी लेबरेटी attendant बिभिन विसे यानि डिपार्टमेंट या विसे इम आवयदाना मंत्रिथ है तो हम विविन विसे की बात करें, तो बाटनी में 2 पद है, जनरल कटेग्री में, केमेस्ट्री में जो है, टोटल 5 पद हैं, और Economics में 4 पद है, Physics में 3 पद है, जुलोजी में 2 पद है, इन सभी पद के लिए Age Limit हैं, 30 साल, और L1 का पद है, लाइबरी आटेंडेंट के लिए टूटल 10 पद पर आवेदनामंतृत किया गया है एज लिमिट हैं 30 साल और L1 का पद है L1 के मतलब कि आपकी सेलरी 20,000 से कम नहीं बनेगी यह मैं सोचे कि 20,000 से कम होगा तो इसलिए L1 का मतलब 18 से 20,000 आपकी सेलरी हो सकती है अठार से उपर या और 20,000 से उपर यह नठार से उपर और 30,000 की बीच में मान सकते हैं अधरवाई नीचे देखेंगे सेलरी दिया होगा तो मैं जरूर आपको बताऊंगा ओनलाइन अप्लिकेशन फार्म फिल करना है इसके लिए या लिंक है लाइबेरियन के लिए मास्टर डिगी लाइबेरिया इन फार्मेशन साइंस में 55% होनी चाहिए गूड एकेडिमी के रिकार्ड और नोलेज और कम्प्यूटराइज आप यह लाइबेरी है इड्मिनिस्टेटिव लेबल का पदर आता है एज लिमिट है इस पद के लिए इनोसिटि आप दिली और एज़ी सी नोम के उनसार ही एज लिमिट इसमें दिया गया है डाइरेक्टर फिचकल एजूकेशन के लिए भी क्वालिफिकेशन सिम क्वालिफिकेशन है और ये और भी दोनों क्वालिफिकेशन होना कंपलिस्टरी है एज लिमिट जो है जो मैं बताया हूँ वही है इसका लावा भी भी ना हाइट है ओमेन के लिए नॉम्स है चेस्ट है सब डिटेल जंकारी हैं तो यहां आप देख लेंगे कि वह डाइडेक्टर है फिजकल एजूकेशन के लिए जुनियर सोरी सिनियर प्रसनल असिस्टेंट के लिए जो पद्धें क्वालिफिकेशन में बेचलर डिग्री हैं कम से कम तिन साल का एक्सपरियेंस और जो एक्सपर बीट आरगेनजेशन यह संच्था यह इनुच्टी का भी एक्सपरियेंस तो भी काम चल जाएगा आप अपलाई कर सकते हैं eligible है इसके लवाद 10 मिनट आपको टाइपिंग करना है 100 वट पर मिनट के average से तो यह टाइपिंग है detection टाइपिंग जिसको हम करते हैं detection टाइपिंग 10 मिनट कराता है और जो है 35 मिनट इंगलिस टाइपिंग है और नोलेज आप कंप्यूटर अप्लिकेशन है साथ में age limit 30 साल है junior assistant के लिए 12 standard pass out मांगा हुआ है इसके अलावा जो junior assistant के अपर दोता है वो सारे काम कंप्यूटर पर करना रहता है यहीं लेटर बनाना लेटर को टाइपिंग करना ड्राप्टिंग करना यह सब काम करना रहता है तो इस तरह से जो हैं कि टाइपिंग का require 100 परसेंट रहता है इसलिए typing speed की बात करें तो English typing है 35 word per minute और Hindi typing है 30 word per minute दोनों में से कोई एक आपके पास हैं तो आप eligible है apply जरूर करें इसके अलवा laboratory attendant के लिए जो qualification है दसवी standard science subject से pass out होना चाहिए इसके लावा यहाँ पर एक note दिया हुआ है जो मैं पढ़ता आपको खुनानत चाहिए note है the selection will be made on the basic app इसकी माफ examination prescribed by inner city norms time to tie यानि inner city आप डिली का जो norms हैं जो syllabus हैं इसी के आधार पर आपका selection होगा और इसी के आधार पर short list किया जाएगा जो भी rules है regulations है inner city आप डिली का चलेगा इसमें library attendant के लिए जो qualification है दसवी standard pass out होनी चाहिए मतर दसवी standard pass out और इसके साथ में जो है certificate of library information science तो मैं यहाँ पर जब भी certificate की बात आती है तो इसी channel पर एक comment आया था हमारे library professionals का वो बता रहे थे हैं कि हमारे पास believe है बट certificate नहीं है त चाता हूं कि certificate course है lower lower degree है certificate जो degree है और diploma या degree जो है bachelor of library information science या diploma of library information science दोनों जो है इससे certificate से उपर का है इसलिए आप 100% eligible है apply कर सकते हैं इसलिए थोड़ा सा एक minute का time एश्टरा लगे लेकिन clear आपको समझ में आना चाहिए confirm आपको जंकारी में देने का प्रयास करता हूं जिससे कि आप without doubt का apply कर सकें एज लिमित तीस साल है और इस पद्ध के लिए बहुस सारे यहाँ पे detail जैंकरी दिया गया है यानि जो कार करना रहता है तो यह तो आपको जब नोकरी सकारी लग जाती है तो चाहें कार कोई भी हो आदमी कर लेता है अब यहाँ पे general terms and conditions है तो देखे बहुत खर्च होगा अभी तो मैं data के वीडियो quality कम करके upload करता हूं जिससे कि आपका data भी खर्चना हो अधर्वाइज आपका 2GB, 3GB, 1GB में एक वीडियो देखने में ही खतम हो जाता तो इसलिए कि इसके बारे में detail जंकरी मैं नहीं बता रहा हूं जो terms and conditions हैं मैं बात कर रहा प्रची के फिल्ड में 500 रुपे कोई ज्यादा नहीं है इसके अलावा AC-HT candidate के लिए कोई भी application शुल्क नहीं लग रहा है तो इसलिए कोई भी फीमेल कंडिडेट है तो apply कर सकते हैं और इसके लिए कोई application शुल्क देने की जरूवत नहीं है और नहीं आपका application शुल्क लग करते हैं तो जो भी आपके पास certificate proof है वो certificate proof आपको upload करना है या उसमें आपको लगाना है document के साथ में इसके बाद यदि आप government सेक्टर या private सेक्टर में जो आप नोकरी कर रहे हैं तो proper channel के थुरू आपको application form send करना है proper channel के थुरू send करने का meaning यहीं होता है कि जिस office में कार कर र और एक दम राइट है एक चीज में चेक करके बताया हूँ application form fill करने के लिए क्या care require होगी यह आपको पता होना चाहिए जैसे ID proof Gmail ID और mobile number यह सब normal बात है यह सब लगेगा admit card जो है eligible candidate को जो है कि shortlist candidate को admit card download करने के लिए आपको website पर जाना है और वहाँ से admit card आप download करेंगे इसके लिए आजकल कोई ऐसा trend नहीं है कि आपको mail किया जाए या SMS किया जाए बार बार आपको visit करना रहता है और मुझे जब time मिलता है जैसे मेरे पास time जब रहता है तो मैं पूरे website को search करता हूँ देखता हूँ तो इस time मैं वीडियो बनाता हूँ अब मैं बात कर रहा था online application form फिल करने के अंतिम तिथी के लिए तो देखे मैं पहले आपको बता रहा था कि 15 days रहता है यहाँ पे 15 days दिया है कि application form employment news से publish होने की तिथी से आपको 15 days आपको count करना है त पब्लिस हो गया होगा तो आज से ही count करना है और application form जो है accept होने की जो receipt होने की अंतिमतिती है 16 मार्च 2024 साम को 5 बजे तक है इससे पहले ही आपको online application form फिल कर लेना है अभी मैं employment news नहीं पढ़ा हूँ क्योंकि मैं आपको पहले ही बताया था कि मैं exam duty में था और duty से आने के बा account करना है अधर्वाइज यह जो वेकेंसी हैं सिरी अर्विंदो कॉलेज मौर्णिंग इनो सिटी आफ दिली में आवेदाना मंत्रित हैं 100% सरकारी नोपरी है तो इसी तरह का update और नी वीडियो की जंकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें वेल नोटिफिकेशन को आ कर लें जैसे के update और नी वीडियो की जंकारी टाइम टू टाइम आपको मिलता रहें इसी के साथ धनिवाद